नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ विवे देश के प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की सुरक्षा कितनी जबरदस्त होती है इससे तो हर कोई वाकिफ है परिंदा भी उनकी सुरक्षा में पर नहीं मार सकता उनकी सिक्यूरिटी से लेकर उनके काफिले की कारू तक सबकी खासियत अपने आप में लाजवाब है जिस कार में वो सफर करते हैं वो सुरक्षा के लिहास से कई खासियतों से भरपूर होती है जिस पर गोली, बारूद और बम तक का असर नहीं होता इसी बीच अब पियम मोदी के काफिले में एक और नई मरसडीज शामिल हो गई है जिसकी खासियत आपको हैरान कर देगी पियम की सुरक्षा के लिहास से इस नई मरसडीज को लाए क्या है इसका मॉडल नंबर मरसडीज मेबैक S650 गार्ड है ये कार कई शांदार और हाई टेक फीचर से लेस है लेकिन इसकी सबसे खास बात ये है कि इस पर गोलियों और बम के धमाकों का भी असर नहीं होता हाल ही में रूस के राष्टपती व्लादिमीर पुतिन की भारत यात्रा के दौरान पीम मोदी को इस कार में पहली बार देखा गया था मोदी की इस नई कार में क्या-क्या खासियत है चलिए आपको बताते हैं इस कार में हाई लेवल सिक्यूरिटी सेफटी प्रोटेक्शन दिया गया है कार के विंडो ग्लास और बॉडी शेल इतने मजबूत हैं कि इस पर AK-47 जैसी खतरनाक राइफल की गूलियां भी बे असर है कार को एक्सप्लोजिव रेसिस्टेंस वीकल 2010 रेटिंग मिली है इसमें बैठा शक्स महज 2 मीटर की दूरी पर होने वाले 15 किलोग्राम तक के TNT विस्पोर्ट से भी सुरक्षित रह सकता है गाली की खिलकियों पर पॉली कार्बोनेट की परत होती है इससे सुरक्षा की एक और लेयर मिलती है गैस हमले की स्थिती में कैबिन को अलग से एर सप्लाई भी मिलती है मर्सडीज मेबैक S650 गार्ड में विशेश रन फ्लैट टाइरो पर भी चल सकती है जिससे हमले के बाद टाइरो के शतिग्रस्त होने के स्थिती में ये रफ्तार भी पकड़ सकती है कार में फ्यूल टैंक पर एक विशेश एलिमेंट का कोट दिया गया है जो गोली लगने से हुए छेद को स्वचाली तरीके से सील कर देता है ये बोइंग AH64 अपाचे टैंक अटैक हेलिकॉप्टरों में इस्तमाल होने वाली सामगरी से बना होता है मर्सडीज मेबैक S650 गार्ड एक फेसलिफ्ट मॉडल है जिसकी कीमत करीब 12 करोड रुपे है इसमें सेक्यूरिटी लेवल किसी भी दूसरी कार की तुलना में सबसे जादा है मर्सडीज मेबैक ने पिछले साल भारत में S600 गार्ड को 10.5 करोड रुपे में लौंच किया था नई कार का अपग्रेडेशन आमतोर पर SPG तै करता है जो देश के प्रधान मंत्री और उनके परिवार की सुरक्षा की जिम्मेदारी देखता है SPG सुरक्षा आवशक्ताओं को देखते हुए निर्ने लेता है कि क्या राज्य प्रमुक को वाहन अपग्रेड करने की जरूरत है या नहीं ऐसे में अब PM मोदी के काफिले में लगे बहानों को अपग्रेड किया गया है मर्सडीज मेबेक S650 गार्ड को रेंज रोवर बोग और टोयोटो लेंड क्रूजर से अपग्रेड किया गया है PM मोदी जब गुजरात के मुख्य मंतरी थे तब वो बुलेट प्रूफ महिंद्रा स्कॉर्पियो से सफर करते थे 2014 में प्रधान मंतरी बनने के बाद उन्होंने BMW 7 Series High Security Edition का इस्तमाल किया उसके बाद समय समय पर उनकी सुरक्षा को देखते हुए कार अपग्रेड होती रही फिलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार